उत्रपरदेश के मुरादाबाद में ठंड बढ़ने के साथ या अपराधिक वार्दाते भी बढ़ने लगी हैं जियां जानकारी अनुसार मुरादाबाद के भोजपूर थाना शेत्र के सिर्सवा दो राहम पर बेखोफ नकाप पोश बदमाशों ने पेट्रोल पंप करमचारियों को बंदग बनाकर 40,000 रुपे लूट लिए पूरी वार्दात पेट्रोल पंप के सिसी टीवी फुटेज में कैद हो गई जियां सूशना मिलते पुलिस ने मोके पर मुआयना कर मामले की जांच पर ताल की जियां आपको पता दे कि जानकारी अनुसार भोशपूर के सिर्समा दोराहा पेट्रोल पंप पर गुरवार रात नकाप पोश बदमाशों ने करमचारियों को बंदग बनाकर 40,000 रुपे लूट लिए करमचारियों के मुताबिक पाश नकाप पोश बदमाशाय और हातियारों के बल पर बंदग बना लिया इसके बाद उन्होंने लूट पार्ट शुरू कर दी जिहां बदमाशों के जाने के बाद करमचारियों ने वारदात की सूशना पेट्रोल पंप संचालक और पुलिस को दी वारदात को अंजाम देने के आरोपी सिसी टीवी में कैद हो गए है पेट्रोल पंप पर लूट की सूशना से हड़कम मज गया पुलिस ने आनन फानन में पेट्रोलिंग करवाई लेकिन हाथ कुछ नहीं लगा सो भोजपुर परदीप मलिक ने बताया कि रात पेट्रोल पंप पर लूट की सूशना मिली थी और मोगे पर पहुंच कर मुआयना किया गया है सीसी टीवी में पांश नकाप पोश बदमाश रतियारों के साथ पेट्रोल पंप के कैबिन में दिखे हैं उनके पहचान करवाने का प्रयास किया जा रहा है और जल्द ही वार्दात का खुलासा किया जाएगा बीती रात रिलगवग साड़े बारा बचे के आसपास सिर्सवां दो रहे के पास एक पिट्रोल पंप पे सेल्समेन था रात अज्यात कुछ अभियुक्त आये गाड़ी से उतरे सेल्समेन को कबजे में लेकर उससे 40,000 रुपए लूट की घटना घटी थो गई पुलिस के द्वारा भियोग पंजिकरित किया गया है गटना के अनावरण के लिए चार टीमों का गठन किया गया है अनावरण के प्रेया हैंने वार